एक्टर Allu Arjun लगातार पुष्पा टू के चलते बिजी हैं। हाल में ही उनकी फिल्म का गाना भी रिलीज हुआ था, मगर इस बीच वो राजनीतिक गलियारों में विवादों में घिरे। हुआ ये कि वह दोस्त और विधायक रवि चंद्र किशोर रेड्डी के घर पहुंचे थे, जहां उन्होंने दोस्त का समर्थन किया। जैसे ही ये बात Allu Arjun के फैंस को पता चली तो एक्टर से मिलने के लिए भीड़ लग गई। इतना बवाल हो गया कि कानून व्यवस्था अस्त व्यस्त हो गई। नतीजा ये हुआ कि आचार संहिता के उल्लंघन के चलते एक्टर पर केस भी दर्ज हुआ। अब इस पूरे विवाद पर Allu Arjun ने रिएक्ट किया है। Allu Arjun ने नांदयाल जाने पर कहा कि वो अपने लोगों के लिए हमेशा खड़े हैं। वो अपने लोगों को सपोर्ट करने के लिए गए थे। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि उनका संबंध किसी पार्टी से है। उनका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। Allu Arjun ने ऑफिशियल स्टेटमेंट में इस विवाद पर अपना पक्ष रखा। उन्होंने कहा, मैं सबसे पहले तो ये साफ कर देना चाहता हूं कि मेरा किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। मैं न्यूट्रल रहना पसंद करता हूं, अपनों का साथ देता हूं। इसे राजनीति से जोड़कर नहीं देखना चाहिए। मेरे चाचा, दोस्त रवि और ससुर रेड्डी के साथ मैं हमेशा खड़ा रहूंगा।